नमस्ते, मैं भारती, मेरे भारत के किचन में आज आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं हैदराबादी स्पेशल पनीर की सब्जी। तो आइए ये रेसिपी को हम शुरू करते हैं। आज हम हैदराबादी पनीर की सब्जी बनाएंगे। ये सब्जी शादी और पार्टियों में आमतौर में बनाई जाती है और ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आइए देखते हैं हैदराबादी पनीर की सब्जी बनाने के लिए हमें किन चीजों की जरूरत पड़ेगी। hyderabadi Panner ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सौ ग्राम हरे धनिया के पत्ते ले लिए हैं, अच्छे से धो के। थोड़े से पुदीने के पत्ते ले लिए हैं, उसको मैंने अच्छे से धो लिया है। दो हरी मिर्च को आधा आधा काट के ले लिया है। पंद्रह से सोलह कलियां लहसुन की ले ली है। चार प्याज ले लिए हैं, मैंने उसको बड़े टुकड़ों में काट लिया है। दो टमाटर ले लिए हैं, उसको भी मैंने बड़े टुकड़ों में काट लिया है। दो सौ ग्राम यहाँ पे मैंने पनीर ले लिए हैं। और मसालों में हम ले लेंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक हम लेंगे स्वाद अनुसार। थोड़े से यहाँ पे मैंने खड़े मसाले ले लिए हैं, एक फूल चक्री, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन लवंग ले लिए हैं। तो आइए हैदराबादी पनीर बनाना शुरू करते हैं। हैदराबादी पनीर की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले गैस ऑन करके कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई यहाँ पे मैंने रख दी है। अब इसमें फाइव टीस्पून जितना ऑयल डाल देंगे। अब ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। ऑयल यहाँ पे हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें खड़े मसाले डाल देंगे। खड़े मसालों को हम मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने प्याज को काट के रखा था इसमें डाल देंगे। अब प्याज को तब तक पका लेंगे जब तक हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। अब फ्लेम को हम हाई कर लेंगे और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। आपको भी यही स्टेप तक प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। पर अगर आपने प्याज को भूना नहीं तो आपकी सब्जी में टेस्ट नहीं आएगी और सब्जी भी अच्छी नहीं बनेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब जो हमने टमाटर काट के रखे थे इसमें डाल देंगे। अब टमाटर को भी हल्का सॉफ्ट होने तक अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें लहसुन की कलियां भी डाल देंगे। जो हमने मिर्च को काट के रखा था वो भी डाल देंगे और सबको हल्का सा पका लेंगे। यहाँ पे हमारे टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब मिक्सर जार में डाल के इसको पीस लेंगे। अब सबसे पहले पांच मिनट के लिए इसको ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसको पीस लेंगे।
यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और टमाटर और प्याज अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब इसे हम पीस लेंगे मिक्सर में। अब इसमें हरा धनिया और पुदीना डाल देंगे और सबको अच्छे से पीस लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सबको अच्छे से पीस लिया है, थोड़ा सा पानी डाल के। अब सेम कढ़ाई में सब्जी बना लेंगे। सबसे पहले दो चम्मच जितना तेल डाल देंगे और जो हमने ग्रेवी को पीस के रखा था इसमें डाल देंगे। मैंने सारी ग्रेवी को कढ़ाई में डाल दिया है। अब इसे हम एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ग्रेवी यहाँ पे हमारी अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें सारे मसाले भी डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर भी डाल देंगे। अब इसमें धनिया पाउडर भी डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इसमें एक चम्मच जितना गरम मसाला भी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने सारे मसाले अच्छे से डाल दिए हैं। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेवी का कलर कितना अच्छा आया है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके परिवार वालों को भी ये बहुत पसंद आने वाली है। और जो मिक्सर में थोड़ी सी ग्रेवी बच गई थी उसमें मैंने आधा गिलास जितना पानी डाल दिया है। अब इसे भी ग्रेवी में डाल देंगे। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने पनीर के पीसेस काट के रखे हैं वो ग्रेवी में डाल देंगे। पनीर यहाँ पे मैंने ग्रेवी में डाल दिया है। अब इसे हल्के हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जी को यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे एक मिनट के लिए ढक्कन लगा के अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है, हमारी हैदराबादी पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। यहाँ पे हमारी हैदराबादी पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। अब इसके ऊपर धनिया पत्ती डाल देंगे। तो आइए अब हम सब्जी को सर्व कर लेते हैं। यहाँ पे हमारी गर्मा गर्म हैदराबादी पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो भारत भारती इस किचन को सब्सक्राइब करना ना भूलें।